Hello friends, welcome back to our channel. Friends, आज मैं शेयर कर रही हूँ आप लोग के साथ घर में बहुत ही आसानी से बनने वाली टेस्टी और मलाईदार kulfi की रेसिपी। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा, तो आप भी बहुत ही आसानी से मार्केट से भी अच्छा kulfi घर में बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई गरम किया है, उसमें उसमें एक चम्मच मैंने पानी डाल दिया है कि जब हम दूध डालें तो वो तले में चिपके नहीं। और आप कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं मोटे तले की, मैंने नॉन स्टिक कढ़ाई लिया है। और यहाँ पर मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया है और ये फ़ैट क्रीम नहीं है, दूध नहीं है, आप चाहे तो फ़ैट क्रीम वाली दूध भी ले सकते हैं। और ये एकदम फ्रेश दूध है, पहले से बॉईल किया हुआ दूध नहीं था। और यहाँ देखिए मैं दूध को कंटिन्यू चला रही हूँ और दूध को कंटिन्यू चलाते रहना है और साइड साइड में जो ये मलाई लग जाती है ना, उसको भी साथ के साथ निकालते जाना है इस तरीके से, क्योंकि kulfi में मेन टेस्ट तो इसी जो साइड में जो मलाई लग जाती है ना उसी से आती है, उसी से kulfi जो है बहुत ही टेस्टी और मलाईदार बनती है। तो यहाँ देखिए साइड साइड से कंटिन्यू हमें जो दूध है वो निका-, मलाई जो है वो निकालते जाना है। तो दूध करीब करीब अब आधा हो चुका है, मुझे दस पंद्रह मिनट हो गए हैं चलाते हुए, पकाते हुए दूध को। तो यहाँ पर मैंने आधा कप चीनी डाल दिया है, डेढ़ लीटर दूध में मैंने आधा कप चीनी डाला है। और यहाँ पर थोड़ा काजू, पिस्ता और बादाम है जिसको कि मैंने बारीक कट कर लिया था, अभी मैं इसमें वो मिला देती हूँ। और इसके बाद इसको भी हमें साथ के साथ मिलाते रहना है। और ये ड्राई फ्रूट्स ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डालिए, वरना बिना ड्राई फ्रूट्स के भी बहुत ही अच्छी kulfi बनती है। तो यहाँ पर इसके बाद मैं इलायची पाउडर भी डाल दी हूँ एक छोटा चम्मच, उससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और दूध को कंटिन्यू मैं पकाते जा रही हूँ और साइड साइड से मलाई भी निकालते जा रही हूँ। यहाँ पर दूध एकदम मतलब कम हो चुका है और थोड़ा कलर भी चेंज हो गया है। तो बस कंटिन्यू हमें इसी तरह चलाते रहना है। अभी ये पकेगा क्योंकि देखिए अभी ये स्पैचुला में दूध अभी नहीं रुक रहा है, तो कुछ देर और हमें अभी इसको पकानी है। और देखिए यहाँ पर एकदम आधा हो चुका है दूध, करीब करीब पक चुका है और कलर भी कितना चेंज हो गया है, येलो जैसा हो गया है ना। तो थोड़ा सा और इसको हम पका लेंगे। और यहाँ देखिए अब ये दूध एकदम पक चुका है और बस अब हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। ये देखिए अब स्पैचुला में रुक भी रहा है। तो इस स्टेज में हम फ्लेम, गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद यह देखिए ठंडा हो चुका है इस तरीके से। तो अब हम इसको और मिला लेते हैं। देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है ठंडा होने के बाद और कितना जालीदार दिख रहा है ना। तो बस हमें ऐसा ही चाहिए kulfi के लिए दूध। इसके बाद ठंडा होने के बाद आप चाहें तो ये जो विस्कर आता है इससे खूब अच्छे से इसको मिला सकते हैं, या इस समय आप इसको मिक्सी में भी पीस सकते हैं। तो मैं अभी क्या करूँगी, इसको मिक्सी में ही पीस दूँगी, इससे ना और भी ज़्यादा अच्छा और मलाईदार kulfi बनती है, बहुत ही मतलब चिकनी और अच्छी बनती है kulfi. तो यहाँ पर देखिए मैंने मिक्सी में पीस लिया है और इसके बाद यहाँ पर देखिए मेरे पास ये एक एल्युमिनियम का मोल है, ये देखिए kulfi मोल, और एक और मेरे पास एक प्लास्टिक का है, आठ kulfi का सेट है ये ICE CREAM का। तो चलिए अब हम इसमें भरते हैं। तो पहले मैं एक ही है मेरे पास ये एल्युमिनियम वाला, तो इसमें मैंने डाल दिया है और इसका ढक्कन नहीं है तो उसके लिए क्या करना है, हम एल्युमिनियम फॉयल लेंगे, इसको ऊपर अच्छे से बंद कर देंगे और इसके बाद में एक रबर बैंड की सहायता से इसको अच्छे से सेट कर लेंगे, जिससे कि टाइट हो जाए, ये खुले ना। ये देखिए इस तरीके से मैंने एक रबर बैंड से इसको टाइट कर लिया है। और इसके बाद क्या करेंगे, एक नाइफ़ की सहायता से मैं इसमें हल्का सा होल कर देती हूँ, कट कर देती हूँ, क्योंकि इसमें मुझे ICE CREAM स्टिक डालनी है। तो इसके बाद ये देखिए एक ICE CREAM स्टिक जो है ये मैं इसमें डाल देती हूँ। इस तरीके से देखिए आसानी से ये चल जाएगा। ये देखिए तो ये तो एकदम बन के तैयार है। इसको मैं ऐसे ही नहीं रखूँगी, एक छोटा सा ग्लास ले लेती हूँ, उसमें इसको रख के आसानी से इसको मैं फ्रीज़र में रख दूँगी। अब आते हैं ये जो ICE CREAM वाला है, इसमें मैं डाल देती हूँ। यहाँ देखिए इन सब में भी मैं भर देती हूँ। तो ये आठ का सेट है, ये आठों तो नहीं भरता है, इसमें पाँच होता है, पाँच kulfi बन पाएगा इसमें। और एक मैंने अलग से बनाया है तो छः kulfi मेरा बन के तैयार हुआ है। तो इसको भी मैं पहले क्या करती हूँ, एल्युमिनियम फॉयल से इस तरीके से पैक कर लेती हूँ। यहाँ देखिए इस तरीके से पूरा अच्छे से इसको मैंने, इसमें मैं रबर बैंड नहीं लगाऊंगी क्योंकि इसके ऊपर इसका ढक्कन है। और इसके बाद भी इसमें भी मैं नाइफ से कट कर देती हूँ और इसके बाद मैं इसका ढक्कन लगाती हूँ। और एल्युमिनियम फॉयल इसलिए लगा रही हूँ कि अगर ये ढक्कन बहुत ज़्यादा टाइट नहीं है तो थोड़ा सा मतलब आइस ना जम जाए kulfi में, इसके लिए मैं एल्युमिनियम फॉयल लगा दी हूँ, जिससे कि एकदम अच्छा से एयर टाइट होगा ये। इस तरीके से मैं देखिए सब में डाल के सबका जो कवर है ICE CREAM का वो मैं अच्छे से सबको लगा देती हूँ इस तरीके से। देखिए तो यहाँ पर देखिए मैंने सब में कवर लगा दिया है। अब इन सबको या तो आप सात आठ घंटे या ओवरनाइट आप फ्रीज़र में रख दीजिए। फ्रीज़र का टेम्परेचर अच्छा होना चाहिए ICE CREam जमने के लिए। तो चलिए मैं सबको फ्रीज़र में डाल देती हूँ। और इसके बाद देखिए मैंने नेक्स्ट डे मॉर्निंग में मैंने निकाला है, पूरी रात मैंने रख दिया था फ्रीज़र में। तो चलिए अब मैं ओपन करके दिखाती हूँ। तो सबसे पहले मैं ये जो एल्युमिनियम का जो ये था उसमें से दिखाऊंगी। और ये देखिए जो ICE CREAM का ये सेट था इसमें भी मैंने दोनों को निकाल लिया है बाहर। तो सबसे पहले मैं इसको अनमोल्ड करती हूँ। ये देखिए, तो सबसे पहले मैं एल्युमिनियम फॉयल जो मैं लगाई थी वो हटा देती हूँ। और इसको क्या करना है, एक पानी पानी लेंगे, पानी का बकेट ले लेते हैं छोटा सा, और उसमें हम एक दो बार इसको इस तरीके से मिला दें, एक दो बार बस, ज़्यादा नहीं। और उसके बाद हाथ से ऐसे ऐसे थोड़ा देर रगड़ के उसको धीरे धीरे इस तरीके से घुमाते हुए हमें kulfi निकालनी है। देखिए, ये देखिए कितनी बढ़िया एकदम मलाईदार TASTY kulfi बन के तैयार। और देखा ना कितनी आसानी से निकल गई, ये देखिए मैं आपको छू के भी दिखा रही थी। और इसके बाद ये जो ICE cream सेट में मैं kulfi जमाई थी, इसको भी बस इस तरीके से पानी में थोड़ी देर ऐसे ऐसे करी हूँ। और इसके बाद इसको भी मैं निकाल के देखती दिखाती हूँ आप लोग को, बहुत ही अच्छे से इसमें से भी निकलेगी। और फ्रेंड्स आप भी ये बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, सिर्फ दो चीज़ों से आप घर में बहुत ही आसानी से एकदम TASTY मलाईदार kulfi बना सकते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से निकल गई और कितनी यम्मी बनी है। ये देखिए मैं आप लोग को दिखा रही हूँ, एकदम देखिए। तो बहुत ही आसानी से आप ये kulfi घर में बना सकते हैं। गर्मियों के मौसम में बना के रखिए, बच्चों को खिलाइए, अपने खाइए और सबको बहुत अच्छा लगेगा। तो ये देखिए ऊपर से बस थोड़ा सा डेकोर करने के लिए थोड़ा DRY फ्रूट्स डाल दीजिए और देखिए यम्मी मलाईदार एकदम MALAI KULFI बन के तैयार। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आज की मेरे वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा पहली बार आए हैं तो, और शेयर करिएगा। फिर मिलेंगे, बाय बाय, टेक केयर।